अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ fish curry banane ki recipe जो कि बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगी। सिंपली आपको मेरे स्टेप्स फॉलो करने और फिर आप देखेंगे आपकी फ़िश करी कितनी टेस्टी बनकर तैयार होगी। इसमें किसी भी तरह की कोई Smell नहीं होगी, किसी तरह की कोई Heek नहीं आएगी और टेस्ट इसका लाजवाब होगा। बहुत अच्छी करी बनती है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले एक किलोग्राम मैंने मछली ली हुई है और इसको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। मछली को किस तरह से धोना है इसकी वीडियो मेरे चैनल पर अपलोडेड है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब हम इसमें एक टीस्पून नमक डालेंगे और आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे और आधे नींबू का रस निचोड़ देंगे और अच्छी तरह से इसको मिलाएंगे। ये प्रोसेस करने से मछली जो है वो अपना पानी छोड़ देती है और बिल्कुल भी फिर मछली में Smell नहीं रहती है। हम जब मछली का सालन बनाते हैं तो अक्सर घर वाले शिकायत करते हैं कि महक आ रही है। आप ये प्रोसेस कर लेंगे तो फिर कभी भी आपके मछली के सालन में महक नहीं आएगी। तो यहाँ पर नमक और हल्दी वगैरह मैंने अच्छी तरह से मिला दिया है। अब इसको ढककर पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। इस दरमियान हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। अब हमें इसका सालन बनाने के लिए मसाला तैयार कर लेना है। One and half table spoon या फिर एक टेबल स्पून भर के लहसुन का पेस्ट और एक टेबल स्पून भर के अदरक का पेस्ट लेंगे। एक टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर डालेंगे या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और दो टीस्पून डालेंगे धनिए का पाउडर, एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून डालेंगे garam masala का पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून डालेंगे हरी मिर्चों का पेस्ट। तीन चार हरी मिर्चों को दरदरा सा कूट लीजिएगा तो ये पेस्ट बन जाएगा। और एक टीस्पून भर के इसमें डालेंगे हम कसूरी मेथी और आधा कप के करीब पानी डालेंगे और इसको मिला देंगे। ये हमारा सालन का जो मसाला है वो तैयार हो गया है। इसको अभी एक साइड में रख देंगे। अब हम यहाँ पर एक मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें हमें प्याज को चॉप करना है और इसमें डाल देना है, यानी कि हमें प्याज का पेस्ट तैयार करना है। तो यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली हुई हैं। इन दोनों प्याज़ों को रफली चॉप करेंगे और इस मिक्सी के जार में डाल देंगे। बग़ैर पानी डाले हमें इसका पेस्ट बना लेना है। ज़रूरत महसूस होती है तो थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा, ज़्यादा पानी मत डालिएगा वरना फिर उसको फ्राई करने में बहुत टाइम लग जाता है। अब मैंने वही मिक्सी का जार ले लिया है और यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं। बाद में मैंने एक टमाटर और लिया था। कुल मिलाकर मैंने यहाँ पर तीन टमाटर लिए हुए हैं। इन टमाटरों को भी हमें रफली चॉप करना है, मिक्सी के जार में डालना है और इनका भी एक फ़ाइन पेस्ट बना लेना है। इधर एक पैन में दो टेबल स्पून तेल गरम कर लेंगे और जो मछली हमने मैरिनेट करी है वो हमें इसमें अरेंज कर देनी है। मैंने सारी मछली एक ही बार में अरेंज कर दी है, आप चाहें तो दो बैचेस में इसको फ्राई कर सकते हैं। अब हमें मछली को बस दो दो मिनट के लिए फ्राई करना है। दो मिनट एक साइड से फ्राई करेंगे और दो मिनट दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम को हाई रखना है और हाई फ्लेम पर इसको तीन से चार मिनट के लिए टोटल फ्राई करना है। इससे जो मछली का पानी होता है वो सारा ड्राई हो जाता है और जब हम मछली का सालन बनाते हैं तो उसमें किसी भी तरह की कोई भी Smell नहीं होती है। कोई भी आपका घर का मेंबर या आपका कोई भी मेहमान आपसे शिकायत नहीं करने वाला है कि मछली में Heek आ रही है या Smell आ रही है। ये प्रोसेस आप ज़रूर करिएगा, उसके बाद ही किसी भी तरह का सालन बनाइएगा आप मछली का। दोनों तरफ से साइड्स बदल बदल कर तीन से चार मिनट के लिए मैंने मछली को हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया है और अब हमारी मछली तैयार है सालन में डालने के लिए। तो अभी इसको एक साइड में रख देंगे और उधर हम चलते हैं मछली का सालन बनाने के लिए। तो यहाँ पर हम एक पैन ले लेंगे और इसमें थ्री बाय फोर कप तेल को गरम कर लेंगे। जब तेल गरम हो जाएगा इसमें हाफ टेबल स्पून डालेंगे मेथी के दाने और इनको हल्का सा क्रैकल होने देंगे। जब ये दाने क्रैकल हो जाएंगे, हमने जो प्याज का पेस्ट बनाया है वो हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पर हमें प्याज के पेस्ट को अच्छी तरह से फ्राई करना है। अगर ये ठीक से फ्राई नहीं होगा तो फिर सालन में एक मिठास ही आ जाएगी। तो ये देखिए प्याज ने अपना कलर बदल दिया है और ये गोल्डन कलर की हो गई है। अब हमने जो मसाला तैयार करा था वो भी हमें इसमें डाल देना है और इस मसाले को हमें अच्छी तरह से भून लेना है। अब हम इसमें एक टीस्पून नमक भी डाल देंगे। जिस टाइम आप मसाला तैयार करें उसी टाइम इसमें नमक डाल लीजिएगा। अब हमें इस मसाले को अच्छी तरह से भूनना है आठ से दस मिनट के लिए। मसाला जितना अच्छा भुना होता है उतनी अच्छी ग्रेवी बनकर तैयार होती है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर मैं इसको अच्छी तरह से भून लूँगी। तो यहाँ पर मसाला हमारा भुन चुका है। अब हमने जो टमाटरों का पेस्ट बनाया था वो भी हम इसमें डाल देंगे और इसको भी अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। जब तक टमाटर का पानी ड्राई नहीं हो जाता है तब तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर टमाटरों के साथ भी मैंने इसको भून लिया है। अब हमें इसमें दही ऐड करना है। तो मैं इसमें हाफ़ कप दही डाल रही हूँ। बहुत से लोगों को ऐसा लगता है मछली और दही का कॉम्बिनेशन सही नहीं है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मछली और दूध का कॉम्बिनेशन सही नहीं होता है, क्योंकि दही बनने के बाद उसमें बहुत से केमिकल चेंजेस हो जाते हैं जो कि मछली के साथ सूटेबल हैं। लेकिन फिर भी अगर आपको डाउट है, आप नहीं डालना चाहते हैं, तो फिर आप दही स्किप कर दीजिएगा और एक से दो टमाटर और बढ़ा लीजिएगा पेस्ट बनाते टाइम। हमें दही के साथ भी इस मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है। ये देखिए यहाँ पर हमारा मसाला अच्छी तरह से भून चुका है। जब आपका मसाला अच्छी तरह से भुन जाएगा तो फिर ये दानेदार सा हो जाएगा। आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपका मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। तो ये देखिए हमारा मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है और मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह का आपका जो मसाला है वो दानेदार सा हो जाएगा। तो इस पॉइंट पर अब हमें इसमें ऐड करना है पानी। तो मैं इसमें एक कप यानी कि 250 ml पानी ऐड कर रही हूँ। ये जो फ़िश करी है थोड़ी सी गाढ़ी साइड पर अच्छी लगती है, इसलिए मैं इसमें कम पानी डाल रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो ग्रेवी और बढ़ा सकते हैं। अब हमने जो मछली के पीसेस फ्राई करे थे वो सारे हमें इसमें डाल देने हैं।
इसको ढककर धीमी आंच पर बस पाँच से सात मिनट के लिए पकाना है। बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना होता है क्योंकि मछली बहुत जल्दी गल जाती है। मैंने पाँच से सात मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर इसको पकाया है और यहाँ पर हमारी फ़िश करी बनकर तैयार है। अब आप चाहें तो बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। इसको ऊपर नीचे करने के लिए बिल्कुल फ्लैट सा चम्मच यूज़ करिएगा, इस तरह का। गोल चम्मच मत यूज़ करिएगा क्योंकि जब हम गोल चम्मच मछली में डालते हैं तो मछली के पीसेस जो हैं वो टूट जाते हैं। तो इस तरह के फ्लैट चम्मच से आप चाहें तो इसको हल्के हल्के हाथों से ऊपर नीचे कर सकते हैं। बस अब हमें इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और हरी मिर्चें जिसको कि मैंने बीच से स्लिट करा है डाल देंगे, जिससे कि फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और बस अब हमें इसको सर्व कर लेना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार हमारी फ़िश करी बनकर तैयार हुई है। बहुत टेस्टी बनती है ये और बनाना आसान भी बहुत होता है, एकदम इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाती है। उम्मीद करती हूँ फ़िश करी की ये आसान सी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ज़रूर से इसको ट्राई करिएगा और मुझको बताइएगा आपकी फ़िश करी कैसी बनी। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर पहली बार आएँ तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब के मत जाएगा। और मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।